Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम है गौतम कुमार। आज जो ये देख रहे हैं आपके एक दिन में दो साल का प्रॉफिट, क्या ये पॉसिबल है? वो भी INTRADAY में बिल्कुल पॉसिबल है। कल जिस स्टॉक के बारे में मैंने INTRADAY में आपको बताया था, कोई इनलिक्विड स्टॉक नहीं, कोई पेनी स्टॉक नहीं, निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक था और INTRADAY में उस स्टॉक ने दो साल का एफडी रिटर्न को भी ब्रेक किया है। यानी कि 5.5% का बैंक रिटर्न होता है एक साल, यानी कि 10-11% दो साल में बैंक रिटर्न मिलता है। उससे ज़्यादा प्रॉफिट 12% का अपमूव हम लोगों को एक दिन में देखने को मिला है। स्टॉक का नाम है टाटा मोटर। हम INTRADAY में आपके लिए क्या वीडियो बना के लाए थे कल, वो आप एक जरा देखिए।
दूसरा स्टॉक है हम लोगों का जो ब्रेकआउट के लिए हम लोग को वेट करना है, वो स्टॉक है टाटा मोटर। क्रूशियल लेवल पर ये अभी खड़ा है। First time, second time, third time ये ब्रेकआउट दिया, नहीं सस्टेन किया, वापस से फिर रेसिस्टेंट। अभी देखिए एग्जैक्ट रेसिस्टेंट पॉइंट पे ये खड़ा है। अगर ये 201 के ऊपर जाता है तो ये काफ़ी बड़ा रैली कर सकता है अपसाइड, काफ़ी बड़ा।
तो देखा दोस्तों आपने क्या बताया था मैंने कि अगर ये 201 के ऊपर जाता है तो ये काफ़ी बड़ा रैली कर सकता है। तो ये कैसे होता है? ये प्री डिफाइन आपको बताया कि ये 201 के ऊपर अगर जाता है तो ये काफ़ी बड़ा, क्योंकि वो वीकली रेसिस्टेंट था, बहुत ज़्यादा क्रूशियल लेवल पे वो खड़ा था। और वो 12-13% बढ़ने का रीज़न एक ही है कि बड़े प्लेयर्स जो इन्वेस्टर है उनके लिए वो रास्ता क्लियर हुआ और वो उसमें पैसा वो अब इन्वेस्ट किए, उनका बड़ा टारगेट है अब यहाँ से। दूसरा स्टॉक मैंने जो आपको शॉर्ट करने के लिए दिया था वो दिया था एम एन एम फिनांस। एक बार भी ये मतलब ग्रीन कैंडल 15 मिनट में रेड कैंडल नहीं बनाया, 5 मिनट में एंट्री लेने के लिए कहा था। 5 मिनट में अगर एंट्री देखा जाए तो काफ़ी बड़ा डाउनफॉल हम लोगों को देखने को मिला और मतलब स्टॉक नीचे ही रहा। कभी ऐसे हिट होने का तो बात ही छोड़ दीजिए। तो तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट तक ये भी डाउनफॉल गया था, तो इसमें भी आपका अच्छा प्रॉफिट बना। तीसरा स्टॉक था TATA POWER, जो कि वेट एंड वॉच था, वेट एंड वॉच ही रह गया क्योंकि आज उसका लेवल नहीं आया, पर उसको आपको अपने रडार पे रखना है। रोज आपको इस तरह का अपमूव नहीं मिलेगा, अगर मिलने का होगा स्टॉक हमको दिखेगा कि जो बहुत ज़्यादा क्रूशियल लेवल पर खड़ा है तो वो हम आपको आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या इस पर कैसा मूव आ सकता है। चलिए कल का स्टॉक हम लोग जानते हैं। पहला स्टॉक है L and T, Larsen and Toubro. इसका क्या है कि ये भी वीकली कैंडल में अगर देखें हम लोग तो ऑल टाइम हाई तो नहीं, पर एक स्विंग हाई जो इसका था उसको टच करके नीचे आया है। तो एक बार में अगर कोई स्टॉक नीचे गिरता है तो वो एकदम नीचे नहीं आएगा, ये जो रिजेक्शन है, ठीक है ना। और हम लोग इसको प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग ट्रेड कर सकते हैं। क्या है प्राइस एक्शन? प्राइस एक्शन है कि एक बार टच किया रेसिस्टेंट, दोबारा आके सपोर्ट लिया है, कहाँ पे? जहाँ पे सपोर्ट ब्रेक होके ये गया था। तो अब इसको ब्रेक करके ऊपर जा रहा है। अगर कल निफ्टी मोमेंटम में दिखता है कि ग्रीन में दिखे तो आप इसे बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा है, टारगेट आपको वन इस टू टू ईजिली मिल जाएगा। अगर ये नीचे जाता है तो नहीं करना है ट्रेड, ठीक है। दूसरा स्टॉक CUMMINS इंडिया। दूसरा स्टॉक भी हम लोगों का कल के जैसा जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न हम लोगों को एम एन एम फिनांस में मिला था, काइंड ऑफ पैटर्न इसमें भी देखने को मिल रहा है। ये अगर 620 के नीचे क्लोज दे रहा 1 मिनट कैंडल में भी तो आप एंट्री कीजिए और अच्छा खासा आपको छः सौ सात आठ का मतलब टारगेट इसमें भी मिलेगा। ट्रेलिंग एसएल यूज़ कीजिए ताकि प्रॉफिट को आप प्रोटेक्ट कर पाएँ। तीसरा स्टॉक रिलायंस। रिलायंस का जो प्राइस है काफ़ी नीचे आके क्लोज दिया है यहाँ पे, तो अगर ये नीचे जाता है तो आप इसमें एंट्री लीजिए, मगर इसको आप एग्जिट कर दीजिए, क्योंकि ये जो बड़ा बड़ा स्टॉक होता है जिस पे सब लोग ट्रेड करते हैं, ये इतना जल्दी ब्रेक नहीं करता है, ठीक है ना। तो अगर आपको टारगेट ये मिलता है तो निकल जाइए, क्योंकि क्लोज होते होते तो आपका ये जो ब्रेक होगा, ये अगर ब्रेक होता है तो ये टारगेट से ज़्यादा आप एक्सपेक्ट मत कीजिए। फ्लो फ्लो में मिलता है तो ठीक है, वरना आप नहीं लीजिए, क्योंकि देखिए, क्योंकि जो बड़ा स्टॉक होता है वो इजीली गिरता भी नहीं है, मार्केट लीडर है ये सब, तो ऐसे स्टॉक्स बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो इस, तो इन सब में हम लोगों को उस टाइप का मूव नहीं मिलेगा, ठीक है। TATA POWER आप अभी भी रडार में रखिए, कल का वीडियो आप देखिए जो मैंने बनाया है कि क्या TATA POWER के बारे में मैंने एनालिसिस किया है वो, क्योंकि आज टाटा मोटर में अगर आपका मूवमेंट मिस हो गया, क्योंकि अभी मैंने नया चैनल स्टार्ट किया, कल ही मेरा पहला एनालिसिस वीडियो था जो कि बहुत अच्छा गया। अगर आप टाटा मोटर का मूवमेंट मिस हुआ है तो TATA POWER आपको बहुत जल्द ऐसा मूवमेंट देगा। जब मैंने TATA POWER पर वीडियो बनाया था कि नेक्स्ट डे आप इसको खरीद सकते हैं, तो दूसरे दिन जो उस चीज़ का जो इंडेक्स था निफ्टी फिफ्टी मिड कैप का, उसका वो टॉप गेनर था, ठीक है ना। तो देखिए एनालिसिस पे ध्यान दीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। FYERS का ये टर्मिनल है, यहाँ पे थर्टी डे का प्रोग्राम चलता है जिस पे आप ट्रेड करते हैं और अगर आप प्रॉफिटेबल रहते हैं तो आपका इंटायर ब्रोकरेज जो है वापस आ जाएगा, तो इसलिए मैं इसमें भी ट्रेड करता हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। कोई भी सुझाव या क्वेरी हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मुझे खुशी होगी उस पर वीडियो बना के। Thank you for watching दोस्तों, good night, good morning, good evening, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।